बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome back to my channel CAD CAM mentor. उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। फ्रेंड्स, powershape के अंदर reverse engineering की हमारी सीरीज़ ये चल रही है और ये सीरीज़ का हमारा ये छठा लेसन है। पिछले पांच लेसन के अंदर हमने मॉडल को यहाँ तक बनाया है। मैं आपको मैश डाटा हाइड करके दिखा देता हूँ। यहाँ तक हमने मॉडल को बनाया है। आज हमारा लेसन नंबर सिक्स है और आज के इस लेसन के अंदर आपको ये कैविटी नज़र आ रही है और इस कैविटी के साथ साथ आउटर साइड के ऊपर इसका इंप्रेशन है। ये हम आज के इस लेसन के अंदर बनाने जा रहे हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले या लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो सबसे पहले हमें विजुअलाइजेशन के अंदर आना है और डायनामिक sectioning की ऑप्शन को चूज़ करके अराउंड जी ये वाली ऑप्शन जो है वो हमने चूज़ करनी है और 45 डिग्री के ऊपर हमने कंपोजिट कर्व जो है ये जनरेट कर देनी है। 45 डिग्री के ऊपर इसलिए मैंने इसको कंपोजिट कर्व को जनरेट किया है क्योंकि यहाँ पर आ, हमें इस पूरी की पूरी कैविटी की जो sectioning है वो मिलेगी। इस यानी अगर मैं इसको 90 डिग्री के ऊपर करता तो ये यहाँ पर चूँकि ऑलरेडी एक एक कैविटी है तो इसका इंप्रेशन जो है वो यहाँ पर हमें कैविटी का नहीं मिलना था, इसलिए मैंने 45 डिग्री के ऊपर किया ताकि मैक्सिमम जो शेप है वो मुझे मिल सके। मैंने कंट्रोल जे दबाकर अपना मैश डाटा हाइड कर दिया और कर्सर के साथ मैंने सारे के सारे वायर फ्रेम को सिलेक्ट किया। एडिट के अंदर आएंगे, रोटेट करेंगे 45 डिग्री और इसको मैंने along Y axis, along X axis और जो हमारे पास वाई एक्सिस है उसके इसको वर्टिकली परपेंडिकुलर मैंने इसको कर लिया। याद रहे कि जब भी हम स्केचिंग करते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है कि हम किसी ना किसी प्लेन के ऊपर स्केचिंग करते हैं। अब 45 डिग्री के ऊपर या तो हमें प्लेन लगाना पड़ेगा या अपने प्लेन तो हम इसमें नहीं लगा सकते, लेकिन हमें अपने वर्क प्लेन को रोटेट करना पड़ेगा। अगर हम वर्क प्लेन को रोटेट नहीं करना चाहते तो हमें अपने sketch को रोटेट करना पड़ेगा। तो इस लेसन के अंदर मैंने अपने sketch को रोटेट कर लिया। आप वर्क प्लेन को भी रोटेट कर सकते हैं। एक्स्ट्रा वायर फ्रेम मैंने रिमूव कर दिए। अब मुझे यहाँ पर जो है वो एक सॉलिड बॉडी जो है वो क्रिएट करनी है, तो उसके लिए मैं वायर फ्रेम के अंदर आऊँगा, फिटेड आर के ऑप्शन सेलेक्ट करके first key point, second key point and third key point मैंने चूज़ किए और एक आर्क को प्लेस कर दिया। अब मैं इस आर्क को थोड़ा सा ऊपर की तरफ ले जाकर एक्सटेंड कर दूंगा और इसी तरह मैं इसको नीचे की तरफ ला, ला कर एक्सटेंड कर दूंगा।
अब मुझे एक लाइन लगानी है यहाँ से इस की पॉइंट से अंदर की तरफ, और एक मैं लाइन सेलेक्ट करता हूँ अपने ज़ीरो से और उसको वर्टिकली डाउन में प्लेस कर देता हूँ। एडिट के अंदर आएंगे, इंटरेक्टिव की कमांड सेलेक्ट करेंगे और जो हमारे पास एक्स्ट्रा कर्व्स हैं उनको हम रिमूव कर देंगे। तो ये हमारे पास एक वायर फ्रेम जो है वो जनरेट हो चुका है। अब मैं आल्ट दबाकर माउस का लेफ़्ट बटन दबाऊंगा तो ये हमारी कंपोजिट कर्व के अंदर चेंज हो जाएगी। अब इसके बाद हम ये जो हमारे पास अंदर वाली आपको आर्क नज़र आ रही है इसको प्लेस करेंगे। प्लेस करने के लिए वायर फ्रेम के अंदर आएंगे, फिटेड आर्क के ऑप्शन को चूज़ करेंगे, first key point, second key point and third key point. तो ये हमारी ये आर्क जो है वो प्लेस हो चुकी है। अब इसको मैं थोड़ा सा बाहर की तरफ एक्सटेंड कर देता हूँ और अंदर की तरफ ऐसे इसको मैंने एक्सटेंड कर दिया। अब मैं एक वायर फ्रेम यहाँ पर लगाऊंगा। याद रहे कि आप भी ऐसे ही TRACING करेंगे जिस तरह मैं ट्रेस कर रहा हूँ। डबल क्लिक करके मैंने इसका एंगल चेक किया तो अपेरेंट एंगल इसका ज़ीरो नहीं है, मैंने इसको ज़ीरो किया। रिवर्स करके मैंने इसको 12 मिलीमीटर तक एक्सटेंड कर दिया। एडिट के अंदर आएंगे, इंटरेक्टिव की कमांड चूज़ करेंगे और हम इस वायर फ्रेम को जो हमें चाहिए इसको लिमिट करवा देंगे। ये वायर फ्रेम जो है अब हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको हम रिमूव कर देते हैं। वायर फ्रेम के अंदर आएंगे, लाइन की कमांड को चूज़ करेंगे, टेंजेंट आर का सिलेक्ट करेंगे और लाइन को प्लेस कर देंगे। डबल क्लिक करके एंगल चेक कर लेते हैं तो ये ज़ीरो नहीं है, ज़ीरो किया, ओके कर दिया। तो ये हमारा सेकंड जो वायर फ्रेम है ये जनरेट हो चुका है। अब जैसे ही मैंने ये वायर फ्रेम बनाया, अब मेरा जो अगला जो प्रोसीजर है वो है इससे सॉलिड क्रिएट करना और फिर उसके बाद ये जो हमारा अंदर वाला वायर फ्रेम है या इससे मैं SURFACE जनरेट करूँगा और इस SURFACE से मैं अपने प्रीवियस सॉलिड को कट ऑफ करूँगा। तो सबसे पहले इस वायर फ्रेम को सिलेक्ट करें और प्रिंसिपल प्लेन जो है ये जी एक्सिस सेलेक्ट करें। सॉलिड के अंदर आएंगे, रेवोल्यूशन की कमांड ये चूज़ करेंगे तो हमारा जो सॉलिड है वो क्रिएट हो चुका है। कंट्रोल एल दबाकर अनहाइड किया और जो हमारा मैश डाटा है इसको कंट्रोल जे दबाकर हमने फिर से हाइड कर दिया। अब ये जो है ये सॉलिड हमारा हम देखते हैं एक्टिव है या नहीं एक्टिव है। अब हम इस सॉलिड को सिलेक्ट करेंगे, सॉलिड्स के अंदर आएंगे और ऐड कर देंगे। अब ये जो वायर फ्रेम है इसको चूज़ करेंगे और SURFACE के अंदर आएंगे, रेवोल्यूशन की कमांड को चूज़ करके हम सिंपली इसको रिवर्स कर लेंगे। SURFACE को सिलेक्ट करें और रिवर्स करेंगे तो ये इसकी डायरेक्शन रेड एरिया जो है वो अंदर की तरफ आ गया है। अब इस SURFACE को सिलेक्ट करेंगे, सॉलिड के अंदर आएंगे और इसको सब्ट्रैक्ट करवाएंगे तो ये देखिए ये हमारा जो है वो सॉलिड जो हम चाह रहे थे वो क्रिएट हो चुका है। लेकिन इसमें अभी एक चीज़ मिसिंग है, वो मैं आपको बता देता हूँ।
ये देखिए, ये जो हमारी मैश बॉडी है वो इस इस एरिया तक है, तो हम यहाँ तक इसको प्लेस करना चाहते हैं। तो उसके लिए आप अपना 3D मॉडल उसको सिलेक्ट करके कंट्रोल जे दबाएँ तो वो हाइड हो जाएगा। SURFACE के अंदर आएँ, प्लेन चूज़ करें और इस SURFACE को हम यहाँ पर एक प्लेन लगा देते हैं। तो एक्स्ट्रा जो हमारे पास सॉलिड होगा हम उसको इस तरीके से रिमूव करेंगे, कंट्रोल एल। अब इसके अलोंग जो है वो हम एक वायर फ्रेम के अंदर आएँ और यहाँ से मैं एक रेक्टेंगल सेलेक्ट करता हूँ और हमें इतनी SURFACE चाहिए, उसके अलोंग बॉक्स बना लिया और एडिट के अंदर आकर सिलेक्शन से ये जो SURFACE है इसके ऊपर क्लिक किया तो इसने SURFACE को काट दिया। जो एक्स्ट्रा SURFACE है उसको सिलेक्ट करें और उसको डिलीट कर दें, हमें इतनी SURFACE चाहिए। तो ये इसकी डायरेक्शन ठीक है, SURFACE को सिलेक्ट करेंगे, सॉलिड के अंदर आएंगे और सब्ट्रैक्ट करवा देंगे। तो ये देखिए कि हमारी जो SURFACE है वहाँ तक लिमिटाइज भी हो गई। अब हमें ये वायर फ्रेम नहीं चाहिए, इसको सिलेक्ट करें और डिलीट कर दें। तो ये देखिए कि हमने आसानी के साथ और कामयाबी के साथ हमारा जो ये इम्प्रेशन था उसको जनरेट कर लिया है। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ये जो चार आपको कैविटीज़ नज़र आ रही हैं इसके अंदर, इनको जनरेट करेंगे और कोशिश करेंगे इसके साथ साथ हम ये जो इम्प्रेशन है, ये वाले चार इम्प्रेशन, इनको भी जनरेट करें। अगर ये ना हुए नेक्स्ट वीडियो के अंदर तो उससे नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसको जनरेट करेंगे। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।